ये चिन्दी चोरों ने हालत इतनी गंदी करके रखी थी कि इस मसनक पे बैटे वे सज्जादा नशीन को कोई अपने बाजू बिठाना गवारा नहीं कर रहा थी वो महरूम उल विर्ष को हटाने का जगड़ा एक सो साल से चल रहा है उस शक्स का जिसका हाथ है जिसका पंजा है बोलकर बोला उनके कई बिराधरी की प्रापरटीज मैं यहाँ पर तमाम दस्तावेजात के साथ आपके साथ बात कर रहा हूं यह जो धमकारे मारते हैं खतल कर कि दे खतल करें इंशालला होंगी अब यहां पर मैं हमारा शिजर नशब बताना चाहता हूं शर्फुदीन सरमस्त्स शाुभात दाली है गोड़ दाली है गोड़ किसे दाली एक इंक्विरी कंडक्ट की थी जिसमें कहा गया कि अतावला सरमस्त इस पूँ उन्हों इसके अ शराबी एक होता है अलल एलान शराब पीने वाला पोलिस ने रेड करकर रंगे हातों जुवा खेल के वे पकड़ा है अब यहां पर ट्विश्ट देखिए वो लोग दमरू बजा रहे हैं उन्हों नाश्टर जा रहे हैं इन्हों अवलाद से नहीं आते पूरे फोरूम्स के ओपर हम लड़े हैं और अलहमदुलिल्ला जीते हैं मैं मेरी चेर्मेंशिप और मेरे बैसाब अपनी मुट्वलिशिप छोड़ देंगे इस तरह से हाली में गुलवर्गा शेहर में जो वफ अदालत रखी गई थी बीजर जमीरामत खान का गुलवर्गा आना हुआ उस दोरान आपके खिलाफ उस प्रोग्राम में कई नारे वहां पर लगाए गए और जो याधीर में जो दर्गा हैं उस पर भी इस तरह से आपक जो मामला चल रहा है उसमें उसके खिलाफ भी आपके बयानात आये हैं और दिगर लोग भी आपके खिलाफ भी बातें कर रहे हैं उस पर क्या करें असलाम आलेकुम और रहमतुलाहिव बरकातों सबसे पहले तो मैं तमाम मंगुलबरगा के सोशल मीडिया परसंस और शाहपूर के जरीए भी जितने सोशल मीडिया परसंस की तरफ से मैसेज अवाम तक पहुंचेगा दिल की अमीग गहरायों से ममनूनों मश्कूर हूं कि आ अब यहां पर आज यह प्रेस कांफरेंस करने का मकसद और जरूरत ही इसलिए महसूस हुई क्योंके जूट इस खदर बोला जा रहा है कि वो सच की शकल इक्तियार कर रहा है और लोगों में कहीं न कहीं एक तश्वीश का माहूल है दरगा हज़र सूफी सरमस सरजमीन दकन की पहली बड़ी सब में बड़ी बारगाह है जहां पर मेरे जद्याला सरकार सेदना सूफी सरमस रहमतुलाहिट आले ने आज से तकरीबन साथ सो साथ पैंसट साल पहले आप दकन तश्रीफ लाए और आपने पर्चम इसलाम को बुलंद फरमाया तो वहां पर पहले में इस allegations जो continuously एक दो तीन प्रेस कांफरेंस हुए हैं और दो तीन चीज़ें अवाम के सामने आई हैं यह हो सकता है यह वीडियो बड़ा हो तो जिनको भी इस topic के अंदर interest हैं मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि यह वीडियो end तक देखें क्योंकि यह एक ही वीडिय के अंदर देकर यह सिल्सेलियों को यहीं पर खत्ब करता हूँ सबसे पहले सेवन सिक्स टूथाउजन नाइंट ट्वैंटी नाइन यानि साथ शे दोहजार उन्नीस को एक application फाइल हुआ बिफोर दी करनाटका स्टेट बोर्ड आफ ओकाफ फॉर दी अपॉइंटमेंट अश्रार सूफी सर्मस रहमतुलाही ताले ले वहां पे दो कले मंट हुए एक कले मंट सेद मुहंद मुझीबदीन म्नव्र सर्मस साथ । लाली, सन अफ सेद्शा मुहम्म्ध नज्मिल्हुदा सरमस साभ खिबला मदर्जल्हुलाई। लाली, उनके मुखाबल विए इंदि एर ऑफ टूटाउजन नाइन में, और यहां पर एक इंकॉरी कॉल फॉर की गई, आज से पहले कुछ दिन पहले एक इंट्रवीव में मौसूफ चिला चिला कर कह रहे थे कि इस मामले में इंक्वाइरी नहीं हुई है अब तक फेर इंक्वाइरी नहीं हुई है कि इन्होंने बुलाकर इसके ओपर कंप्रीट इंक्वाइरी की है यह इंक्वाइरी की नोटशीट करनाड़का स्टेट बोर्ड ऑफ वकाफ का जो इंक्वाइरी कंड़क्ट हुआ यह उसका नोटशीट जिसमें मेरे बड़े भाई साथ सभी शाह मुझी बदीन मुनुवर सरमस साथ कि इस सिखनेचर और सदुल्ला सरमस्तकी साथ कि इस क्वाइरी की इसक्वाइरी की हैं और तकरीबन चार महीन नहीं गाति इस्लामुदीन गदियाल जो उस वक्त चीफ एक्जेकुटिव आफिसर थे करनाटका स्टेट बोर्ड आफ उकाफ के उन्होंने 21 डिसंबर 2019 को इन्कॉरी रिपोर्ट करनाटका स्टेट बोर्ड आफ उकाफ को पेश किये इस कम्प्लीट रिपोर्ट की कॉपी में मेडिया परसंस को देता हूं कम्प्लीट ये छे साथ आट नो नौ पेजस की रिपोर्ट है जिसमें तमाम लोगों के फाइंडिंग्स लेने के बाद चीफ एग्जेक्यूटी आफिसर अपना व्यूपॉइट देते हैं इन दी व्यूपॉइज़ अप्रइज़ फैक्ट्स अंड सर्कम्टांस आट इस लाइउन दे रिकमेंडेशन मेड बई वक्फ आफिसर डिस्टिक वक्फ अडविजरी कमेटी यादगीर श्री सय्यद मुझी बुद्दीन सर्मस सन्नौ सेयद मौंबन अजमुलुदा सर्मस में भी अपॉइंटेड अज ए मुतवली तु दर्गाहजर सूफी सर्मस रहमत अलाले वहां पर असदुल्ला सर्मस साहब के अप्लिकेशन को क्या कर दिया गया रिजेक्ट कर दिया गया और अपॉइ इडी जी स्लैश टूटाउजन एटीन नाइंटीन डेटेड सेवंटीन वन टूटाउजन ट्वेंटी मेरे भाई साब का आडर करनाटका स्टेट बोर्ड ऑफ और अवकाफ से पहला आडर इश्यू हुआ जिसमें मेरे भाई साब को सेयशा मुहमद मुझी बुद्दीन सर् सब्सक्राइब का मुझी अपॉइंट किया रहा है तूटाउजन ट्वेंटी में सेवंटीन वन टूटाउजन ट्वेंटी अब यहां पर एक मैं यहां पर एक बात को मैं क्लियर करना चाहता हूं इस इंक्वाइरी में ना सिर्फ मुझी बुद्दीन सर्मस्थाब और सिराज साहिब हैं उन्होंने इंक्वाइरी में बिफोर दी चीफ एक्जिक्टिव आफिसर एक एफेडेवेट दिया था और एफेडेवेट में उनका कहना था कि असदुल्ला सर्मस्थ जो हैं जो वन आफ दी अप्लिकेंट थे वो मुतवली बनने के खाबिल हैं और उनके अलावा उनका पॉइंट बता रहा हूं मैं सिराजुदीन सर्मस्थ आपका पॉइंट बता रहा हूं कि उनके अलावा कोई आदमी सज्जादा नशीनी के राइट्स को क्लेम नहीं कर सकता इस पॉइंट पे आप थोड़ा सा गोर कीजिए कि इस एफेडेवेट के अंदर क् कि असद उल्ला सर्मस्त के अलावा कोई भी फर्द सज्जादा नशीनी के राइट्स को क्लेम नहीं कर सकता यह शरीफ अफोल्यूट राइट्स यह कितने लोगों ने एफेडेवेट दिया अमाम फर्जंदान ने एफटिवेट दिया उनके साथ साथ ये सायश्या अता उल्ला सरमस्त ये उनका एफटिवेट है जो बिफोर दी चीफ एग्जेकुटी आफिसर द्यूरिंग इंक्वाइरी वो पेश करते हैं और इसके अंदर वो कहते हैं के इसका माना इसका मफूम ये होता है के असदूला सरमस्त सहाब के अलावा कोई भी दूसरा आदमी मतवनी शिप के दावय को नहीं डाल सकता ये किसके किसके मताबिक हुआ ये इसमें मेरे भाईसाब का अपॉइंटमेंट ऑडर भी हो गया मेरे बाईसाब को मतवनी के तोर पर अपॉइंट भी कर दिया गया वही inquiry के दौरान सयश्या असदुल्ला सरमस्त की certified copy effedivate की मैं आपके सामने दे रहा हूं यही inquiry के दौरान असदुल्ला सरमस्त एक effedivate before the chief executive officer file करते हैं before the chief executive officer करनाटका state board of aukaff effedivate I am सयश्या असदुल्ला सरमस्त son of सयश्या ग्या सुद्दीन सरमस्त that the dependent is the Sajjad Anashin and Mutvanli of Dargah as a Sufi सरमस the dependence on this effedivate to be effect that the occupancy rights under the land reforms act notified in the gazit notification serial number 175 of the state Dargah were granted in the favor of respective tenants and the ownership has been conferred in favor of the state tenants no lands is available in the name of Dargah on this point right यानि असदुल्ला सरमस्त 2019 की inquiry में before the करनाटका state board of aukaff chief executive officer क्या कहते हैं कि अब Dargah शरीफ के दाईरा एक्तियार में कोई भी land मौजूद नहीं है और बाखी नहीं है लैंड reforms act के थैंक्योपेंसी टाइट जन्रेट हो चुका है जब यहां पर मेरे भाई साथ का मैं सिर्फ अभी सिर्फ असदुल्ला सरमस्त जो में दावेदार हैं दर्गाह हजरत सूफी सरमस्त की सज्जादा नशीनी और मुत्वलिशिप के मैं उनके तालुक से बात कर रहा हूं यह हमारा आर्डर होने के बाद सैयशा असदुल्ला सरमस्त सनन ओ स्य यह गया सूदिन सर मस्त ने उन्होंने तीन दोप्रेर्द पूछें एक हमारा जो आर्डर यह जो आर्डर होआ है इस आर्डर को सेटेसाइट करें और उनको सज्जादा नशीन एन हेरिटेटरी मुट्वली क्या करें डिक्लियर करें अब मैं आपको उनके प्रेयर्स बताता हूं अप्लिकेशन नंबर 7 2020 विफोर दी कोट आफ वक्फ अप्लिकेशन वक्फ ट्रीबिनल की कलबुरी की बेंच पे अप्लिकेशन नंबर सेवन 2020 उन्होंने फाइल किया और उसके अंदर उन्होंने प्रेयर्स क्या पुछे पहली प्रेयर उन्होंने पूछी सेटेसाइट दी इंपोंज आडर नंबर सोयन सोयानी मेरे भाई साब का जो आडर हुआ था वो आडर उसको सेटेसाइट करना है और उन्होंने विफोर वक्फ ट्रिबिनल इसको क्या किया दावा फाइल किया यह उसका ओर्डर दिप्लेंटिफ कॉल्ड अब्जेंट दिप्टिशनर इस डिस्मिस्ट फर डिफॉल्ट ऑन 24-11-2021 को इनका प्रिटिशन करनाटका स्टेट वक्फ ट्रिबिनल से क्या हो गया डिस्मिस्ट हो गया डिस्मिस्ट होने के बाद उन्होंने आज तक भी इस अप्लिकेशन को कहीं भी चैलेंज नहीं किया है उसके बाद 2022 में फिर से एक मरतबा वो चीफ एक्जेकुटिव ऑफिसर करनाटका स्टेट बोर्ड ऑफ वक्फ को एक अप्लिकेशन लिखते हैं एक अप्लिकेशन लिखकर क्या कहते हैं कि मेरे को 1989 में एक डिगरी हुई थी इस पर यहां पर मैं कास तोर पर इस दिगरी को बताना चाहता हूँ एस पर दी डिक्री पास्ट बजी मुंसिप कोट इन ओयस नंबर 101 ऑफ 1989 कि इसके तहत उन्हें सज्जादा नशीन और मुत्वली डिक्लियर किया जाए उसकी भी certified copy हमने निकाली है उनका कहना क्या है असदुल्ला सरमस्त का कहना यह है कि मेरे को सज्जादा नशीन और मुत् अंट्वली अारे यह पूरे अप्लीकेशन के अंदर ये पूरे अपलिकेशन के अंदर यह दिगरी के ने बोले किने और नहीं क्या वोले excesus क्या करें यह डिगरी का भी कौपी निकाले सूट नंबर वन नाट वन नाइंटीन एटीन नाइन डिकोर्ट आफ दी मुंसिफ जे एम एफ सी शोरापूर यह कौपी सेश्या हामिद पाशा सर्मसाब नूर लाह मरकदव ने यह भी हमारे खानवादे के एक बुजर्ग हैं इन्होंने फाइल किया था असद ल्ला सर्मस्त के वालिद सेश्या ग्यास अद्दीन सर्मस्त के खिलाफ क्या बोलकर कि मुझको सज़ादा नशीन एंड मुत्वली डिकलियर करो किसने फाइल किया था से सेश्या हामिद पाशा सर्मस्त साहब ने बिफोर दी मुंसिफ कोर्ट फाइल किया था कि मुझे सज़ादा नशीन एंड मुत्वली डिकलियर करो किसके अगेंस्ट में सेश्या ग्यास अद्दीन सर्मस्त नूर जहां बेगम यानि असद ल्ला सर्मस्त की वालिदा अता उल इसमें कहीं पर भी डिसकेशन असद ल्ला सर्मस्त सज़ादा नशीन है या नहीं है पर नहीं है मैं आपको अब्जर्वेशन मैं आपको यहां पर बताता हूं In the observation, order passed by the Munsif Court on the page number 43 as per the para 38, मैं पड़ता हूं On the other hand, wife of the defendant number 2 is examined as DW1 and the evidence of the witness is examined as DW2. D versus 1 and 2, defendants the claim of the plaintiff. As such, there is a no need for the court to discuss their due, wants and oral evidence to whatever the defendants are performing as a Sajjada Nashim of Dargah or not. Because there is a no specific issue of this effect. Court, court क्या बोला है? यह जो case है, इसमें हम defendants के right के उपर सवाल जवाब नहीं करेंगे. क्यूंकि यहां पर court में case defendants के rights का नहीं है, plaintiff के rights का है. और यह हामित पाशा सर्मस साहब का दावा खारीज हुआ. हामित पाशा सर्मस साहब का दावा खारीज क्यूं हुआ? तो उसके लिए अगर हम देखेंगे तो, फिर observation के अंदर आना पड़ेगा. Observation के अंदर court क्या बोलती है? Also, he want to be claimed of his Sajjada Nashini and Mutvalliship of the state dharga by excluding the legal heirs of Dade Peer Sarmaas. इसके अंदर Honorable Munsif Court क्या बोलता है? कि ये हामित पाशा सर्मस साहब इंडिवीच्वल अपने rights को claim कर रहे हैं. हमारे को ना असदुल्ला के claims पर बात करना है, ना मेरे को हामित पाशा साहब के claims पर बात करना है. मैं अपने claims पर बात करूँगा. मैं यहां पर हवाम के सामने सिर्फ यह साबित करना चाह रहा हूं कि असदुल्ला सर्मा साहब ने जो अप्लिकेशन बिफोर दी वक्ष बोर्ट दिया था कि 101 के तहट मेरे को सज्जादा नशीनी की डिग्री हुई है जूट है फालस है इसके अंदर कहीं पर भी उनके डिग् के लिए सेयशा मुझीबुदीन सर्मा साब खिबला ने बिफोर दी करनाटका स्टेट बोर्ड ऑफ अप्लाई किया अप्लाई करने के बाद यहां पर बहुत से अब्जेक्शन साए बहुत ते अब्जेक्शन में इस तीन लोगों के अब्जेक्शन आये उन तमाम अब्ज करते हुए मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर उन्होंने अपने राइश को जैसा के अन अब्जेक्शन हैस बिन रिसीव फ्रॉम लाबीदीन सर्मस्त और सम अधर परसंस डैट ही हाड गॉट इस्ट्रॉंग अप्जेक्शन अप्वाइंटिंग अप्लिकेशन इतना ही इसके अंदर ना उनके कुछ डॉकुमेंटल एविडेंस थे उनको किस तरीखे से बनाना चाहिए उसके कोई लिंक डॉकुमेंटेशन नहीं थे अब यहां पर मैं आपको पॉइंट और ट्विस्ट बताता हूँ तोड़ आप देखते जाहिए यह हेरिडेट्री मुत्वली शुप का ओडर है स्या मुझी बुदीन सर्मस साहब का जो अडर नंबर के साथ साथ डेटेट 293 2023 यह और इश्यू हो गया इश्यू होने के बाद फिर से एक मरतबा इस आडर के पास होने के बाद सेम परसं स्याशा असदुल्ला सर्मस्त बिफोर दी वक्फ ट्रिबिनल फिर से इस आडर को क्या करते हैं चैलेंज करते हैं इन ओयस ओयस नंबर 7 आफ 2023 इसके अंदर इनकी प्रेयर क्या है अभी वो वो तो अभी तक कहीं प हमारा शिजरे नसब बताना चाहता हूं क्योंकि लोगों के अंदर एक जर्नल बात पहलाने की कोशिश की जा रही है कि हम धर्गाहजर सूफी सर्मस्त से हमारा तालुक नहीं है दर्गाहजर सूफी सर्मस्त में जो आराम फर्मा बजर्ग हैं वो सरकार स्यदना सूफी सर्मस्त रह्मत लाह ताला ले जो बलक से हंदोस्तान को तश्रीफ लाए जिनके सिलसले नसब सरकार स्यदना अमर फारुक रवी लाह ताला नहीं से चोड़ा वास्तों से मिलता है आप दकंद को तश्रीफ लाने के बाद आपके चार फरजंदान हुए पहले फरजंद शहाब अद्डीन सर्मस्त दूसरे फरजंद निजाम الدीन सर्मस्त तीसरे फरजंद फरीद auddीन सर्मस्त और चोहते फर्जंद ताजुद्दीन मुनवर बादेशा सर्मस्त यहां पर इस बात को खाबिल गौर थोड़ा सा देखने की जरूरत है कि चोहते फर्जंद हज़रत के जो हैं ताजुद्दीन मुनौर बादेशा सरमस चोहते फर्जंद से हज़रत की जानशिनी का सिलसिला चला है पहले फर्जन, दूसरे फर्जन और तीसरे फर्जन यए तीनो फर्जन दानक तबलीग दिन के लिए सरकार सुफी सरमस रहमत लाहि तौला ने रवाना फर्माएं एक फर्जंद हज़र शहाब अद्दीन सर्मस्त मानियाल शरीफ तश्रीफ लाए जहां पर आपका मजार मुबारक है हज़र शहाब अद्दीन सर्मस्त रह्मत अले का और एक अहद्या चले गए और एक पाक पटन चले गए तब्लीक दिन के लिए एक फर्जन ताजदीन मुनवर बादेशा सर्मस्त सरकार सियदना सूफी सर्मस्त के साथ रहे और उन से सिलसले नसब सिलसले जानशीनी सरकार सियदना सूफी सर्मस्त की चोटे फर्जन से चली वहां से लेकर शर्फदीन सर्मस्त, शाजहां सर्मस्त, सुल्तान अद्दीन सर्मस्त उला, खुत्बदीन सर्मस्त उला, खुत्बदीन सर्मस्त सानी, वजी अद्दीन सर्मस्त सानी, मुनवर बादेशा सर्मस्त सानी, मिया सहाब सर्मस्त सानी, इमाम अद्दीन सर्मस्त सा 226 a 15 25 इन्जाम हुकूमत میں या निजाम हुकूमत 1.5 की बार्शाई undisputed यह सिलसिला चला है कहां तक इमाम-द्दीन सरमस्त तक चला है इमाम-द्दीन सरमस्त हमारे दरगा के वाकिफ है जो दरगा अज़र सूफी सरमस्त का जो महकुम है मजभी उमिर में जब जनरेशन हुआ तो उस टाइम पे इमाम-द्दीन सरमस्त साहब ने उसको क्या करवाया क्या सूब के वाकिफव हैं उनके बाद उनके सर्मस्त मियाँ отриक्प शचना यदजजज्छीन के बाद निजाम vehicle के पिरेड़ की बार रहा है एमाम-दीन सर्मस्त हुआप 1890 में 1890 में उन्यшихता में परेड़ सजाद की यदजजजजज्चीन आपके तीन फर्जंदान, मिया साहब सर्मस्त के तीन फर्जंदान, एक मुनवर साहब सर्मस्त, एक इमाम الدین साहब सर्मस्त, एक गुलाम महमूद सर्मस्त, तीन फर्जंदान आपके रहे, अब यहाँ पर डिस्प्यूट कहां से शुरू हुआ, वो मैं आपको यहाँ पर बता के तेन फर्जंदान मुनवर साहब सर्मस्ति इमाम-दीन सयद शाग-ऑलाम-दीन सर्मस्त यहां पर मिया साउट सरमस्त की मौजूदगी में उनके बड़े फर्जंद मुनवर साथ सरमस्त का इंतिखाल हो गया यानि बाप की हयात में बेटे का क्या हो गया बड़े फर्जंद का इंतिखाल हुआ बाइदी वर्चियो आफ शरीयत मुहम्मदी मुमेडियन ला मुनवर सरमस जिनका इंतिखाल हुआ उनके बच्चे क्या होते है महरूम विर्स होते है ये शरीयत मुहमदी के उसूलो खवाई रहे उसका माइना ये है कि विरासत में उनका कोई हिसा नहीं रहेंगा अगर दादा की हयात में वालिद का इंतिखाल होता है तो बच्चा पोत्रा क्या हो जाता है महरूम विर्स होता है ये शरीयत मुहमदी के उसूल और खवाई रहें अब यहाँ पर ये दस्तावेजात हैं इसके पूरे मुनवर साहब सरमस्त का इंतिखाल हुआ तो असदुल्ला सरमस्त उनके जो बेटे है महरूम विर्स हुए और मिया साहब सरमस्त के जो जानशीन हुए वो इमाम उद्दीन सरमस्त हुए सेकेंड फर्जंद इमाम उद्दीन सरमस्त साब क्या हुए जानशीन हुए अंडिस्प्यूटडली जानशीन हुए असदुल्ला सरमस्ट थोड़े बड़े होने के बाद अब यह सदुल्ला सरमस्ट बोले तो यह सदुल्ला सरमस्ट मत समझो आप हमारे पास आप तीन लिष्ट देखो पांच शे नामच रिपीट होते हुए आए हैं दादा का नाम पो के पोत्रे असदुल्ला सरमस्ट महरूम अल्विस हो गए तो मियां सहाब सरमस्ट के दूसरे फरजंद आप दुखे तो असदुल्ला सर्मस्त के दादा अब जो असदुल्ला सर्मस्त है उनके पड़दादा ये असदुल्ला सर्मस्त है महलूम अलवीर्स से जो असदुल्ला सर्मस्त थे उनके पड़दादा मैं उनका शिजरा आपको भी बताता हूँ इमामुद्दीन सर्मस्त के दो फर्जंदान हुए एक सियशा मुनवर बादेशा सर्मस्त और दादे पीर सर्मस्त इमामुद्दीन सर्मस्त साहब को जब जानशीनी और सज्जादनशीनी बनाया गया तो इमामुद्दीन सर्मस्त साहब के दो फर्जंद एक जो फर्जंद है वो हामित पाशा सरमस्त के वालिद उनका क्लेम और एक जो फर्जन दें दादे फीर सरमस्त वो मेरे वालिद के दादा ठीक है अब यहां पर यह दो फर्जन दान इमाम अद्दीन सरमस्त सहाब के मैं आपको बता दिया इमाम अद्दीन सरमस्त सहाब है, ऐगल तुम्हरूम उन्विर्स हुआinee अज्ग को तो मेरी खिलाफ़त के साथ में तुझे जान शीनी पे क्या करता हूं, बिठाता हूंग मह slipp विर्स होने के बावजूद भी, इमाम सब्सक्राब होकर ये असदुल्ला सर्मस्त क्या करें वो जो दो सो एकर जगा दर्गा अधर सुफी सर्मस्त की थी वो पूरी अपने नाम पर क्या कर लिए निजाम मेरे परदादा के वालिद की बात कर रहा है निजाम गवर्नमेंट में ये मेरे को आपको बताने की वज़ा क्या है ये जो जगडा चलते आ रहा है ये आजकल का नहीं है ये एक सो साल पुराना डिस्प्यूट है जो महरूमुल विर्स हो चुके थे वो महरूमुल विर्स को हटाने का जगडा एक सो साल से चल रहा है महरूमुल विर्स होने के बावजूद भी जो उस अहदे पर फाइज होकर वहां पर अपने इख्तियारा साथ को जमाने की कोशिश कर रहे थे वह जगड़ा तक है यूसुफ उद्दीन सर्मस साफ साफ मेरे तक है और अजट ये गली यार आपॉंटड बाइड डी करनाठ का स्टेट वोड meu फोगा कंफ यह सेम शीजरा this is the application OS no 17 filed by the asadullahi sarmas before the Karnataka State Board of Okaf इस application के पहले पेच पर asadullahi sarmas sahab ने अपना सिल्सीलाई नसब शाया किया है सिल्सीलाई नसब के अंदर asadullahi sarmas sahab वही इमाम-ud-dene sarmas साथ वाकिव का नाम ले रहे हैं मैंने जो बोला निजाम सरकार में जो वाकिव बने सेद इमाम उद्दीन सर्मस्त सज्जाद अनशीन मुतवनी उनके बाद सेद महमूद सूफी सर्मस्त मिया साथ सर्मस्त जिनका नाम मैंने लिया वो उसके बाद इनके एक फरजंद हुए इ अपने यही शिज्रे के अंदर, Asadullah Sarmast ने मेरे दादा का नाम, Sayyad Yusuf Uddin Sarmast, bracket में, Grandfather of the Defendant No. 2. It is the family tree produced by this Asadullah Sarmast before the Karnataka State Board of Okaff. ये उनों क्या बोल रहे हैं? ये ही शिज्रे से Sayyad Shah Yusuf Uddin Sarmast, Grandfather of the Defendant No. 2. Defendant No. 2 कोने? Mohamed Mujibuddin Sarmast, मेरे भाई साब. मेरे को मेरा शिज्राय नसब साबित करने की जरूरत ना कहीं पर है, ना कहीं पर होगी. बट जो अवान के बीच में जो माहौल पैदा करने की कोशिश की जा रही है, मैं यहाँ पर तमाम दस्तावेजात के साथ आपके साथ बात कर रहा हूं. यह खतम हुआ, यह अप्लिकेशन नमबर 17-2024 जिसमें मेरे बाई साथ के एरिडेटर और को चैलेंज किया गया था, वो करनाट का स्टेट बोर्ड आफ वोकफ ने, औरन डेटेट 10 डे आफ जनवरी 2024, फस्ट जनवरी 2024 को क्या कर दिया? रिजेक्ट कर दिया, बिस्मिस कर दिया, बिस्मिस करके बोला कि आपका जो दावा है वो खाबिले समात नहीं है, उसके बाद, यह मौसूफ असदुल्ला सरमस्त को निकाह, इतना सब उनके खिलाफ करके, उनकी मतولिशिफ के खिलाफ इतना आगे तक मामले को लाके, उनको करने की जरूरत इसलिए महसूस हुई, हम यह सब चीजा नहीं बताते थे, लेकिन आज मजबूरी है, आपके सामने बताना पड़ रहा है, यह शख्स, जिसके साथ आज गुलबर्गा की, एक एहल सुनत और्गनाइजेशन में, सरगर्म कारकुन का किरदार निभाने वाले, एक शख्स का हाथ है, उसका पंजा है, वो शख्स समझ रहा है कि पीछे खड़े होकर अगर वो काम करेंगे तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं, वो आगे आ भी नहीं सकते, हाथ पंजा, हाथ बोले तो पंजा है, इसको बोलते हाथ, और पंजा, जो समझने वाले हैं समझ गए मैं खुल के इसलिए नहीं बोल रहा, वो शक्स खुल के सामने नहीं आया, और वो शक्स खुल के सामने भी नहीं आ सकता, क्यूंकि वो शक्स एहले सुन्नत की बहुत बड़ी आर्गनेजेशन का बहुत सरगर्म रुकने, और एहले सुन्नत की उस आर्गनेजेशन का दावा य और आप ही कि आर्गनेजेशन का एक ऐसा आदमी जो अपने आपको बहुत ही सरगर्म रुकुन कहता है वह ऐसे आदमी को दकन की सब में बड़ी बारगाह का सज्जादा नशीन बनाने पर कोशिशें कर रहा है यह उस शक्स की आलत है तस्वीर में शराब पीते हुए मौसूब बैठे हुए हैं यह बहुत पुरानी है यह मैं आपको दो दिन पहले की वीडियो आपके सामने में प्ले कर रहा हूं एक होता है शराबी एक होता है अलल एलान शराब पीने वाला यह शक्स अलल एलान शराब पीने वाला अदमी है और इसको क्या दरगाह हजरत सूफी सरमस्त इतनी बड़ी बारगाह की मसनत पर बिठाया जा सकता है ना सिर्फ शराब की आदत है बलके इस शक्स को 2021 में पोलिस ने रेड करकर रंगे हातों जुवा खेलते हुए पकड़ा है यह उसका यफ़ाया और उसकी चार्ज़ीट का कॉपी है Crime No. 62 of 2022 under section 82 of the CRPC gambling gambling असद बाबा तंदे घयास उद्दीन सरमस्त वयस 35 वर्षा जाती मुस्लिम बिजनस कूली कामगार हरू यह मौसूफ इस तरीखे की हरकतों के अंदर मुलविस हैं अब अहले सुन्नत के बुलबरगा के जिम्मेदारान इस बात का नोट लें क्या ऐसे आदमी को दर्गा हजरत सूफी समस्त की सज्जादा नशीनी पर और मुत्वलिशिप पर फाइस किया जा सकता है क्या और इन और्गनाइजेशन के जरीए ऐसे आदमियों को चंदा देने वाले जरूर एक मरतबा तहकी कर लें क्या आपके चंदे की क्या आपके पैसों की मदर से खायम करने के नाम पर या फिर इसकूल से लाने के नाम पर इस तरीखे के जुवारियों और शराबियों को मसनत पर जैसे आपकी और्गनाइजेशन का नाम पूरी तरीके से खराब हो रहा है और आपके और्गनाइजेशन का जो कॉंसेट है जो एम है जो में जो इसका थीम है ताफुज एहल सुनत का उसके उपर बहुत बड़ा सवाल या निशान इस तरह से मैं मैं इशारतन मैं इशारतन उनको अपनी जबान बता चुका हूं अगर वह खुल के सामने आते हैं तो मैं खुल के उनके खिलाफ इंशालला बयान दूंगा उन्हों सिरिफ का इस्तेमाल हो रहे हैं जो लोगों को हमसे बुग्ज है पर्टिकुलर्ली मुझसे बुग्स है वो लोग डंबरू बजा रहे हैं उन्हों नाश्ट जा रहे हैं ठीक है अभी यह खतम हो गया यह चैप्टर असदुल्ला सर्मस्त की कहानी आपको समझ में आ गई अब यहां पर ट्विष्ट देखिए हमारा आडर हुआ 2019 में तो उसके खिलाफ पहला एफिडि करके क्या वो ले बहुत इलजामात उन्हों हमारे उपपर लगाए उन्हों अपलीकिए वह इंक्वाईरी के अंदर के लावा कोई भी को क्या कर सकता है नई फ्रप्र सकता है अब्जलूट राइट है असदुल्ला सरमस्त साब का हमारा आडर होने के बाद कंटिनिवसली अ चाकिर सर्मस्त साब आटाउल्ला सर्मस्त के के लीकेशल भी चलते रहें उन्होंने पहली कंप्लेंड 2020 में इस्पी यादगीर को की उसमें उन्होंने यह कहा कि दरगादर सूफी सर्मस्त को मतवली साहब ने violation किया है lockdown का और violation करकर उन्होंने lockdown को क्या किया है पामाल किया है वहाँ पर inquiry conduct हुआ inquiry conduct होने के बाद तहसिलदार साहब का यह order सामने आया जिसमें दरगा अधरस सूफी सर्मस ने lockdown में औरुष के तमाम मरासिमात को खतम करते हुए कैंसल करते हुए तैसिलदार साफ से स्पेशल पर्मिशन लेके 20 लोगों की मौझूदगी में CPI की निगरानी में और शरीफ को कंड़क्ट किया था यहां पर इन्हें हिंबर का पॉलिश टेशन से दे दिया गया यह बार बार कह रहे हैं कि हमारे लिए इनक्वाइरी नहीं हुई इनक्वाइरी नहीं हुई उन्होंने सेम कंप्लेंट 2021 में बिफोर दी चीफ एक्जेकुटिव आफिसर फाइल की थी और उन्होंने कहा था कि मुत्वली ने खबरस्तान की जमीन पर कंप्लेक्स बनाया है दुकाने बनाई हैं और जगा खब्जा की है यह तमाम कंप्लेंट्स के ओपर यूसुफ सहाब जो एक प्राइवेट चैनल पर जिन्होंने दो दिन पहले एक इंटर्वी दिया इंटर्वी देके यह कह रहे हैं कि यूसुफ सहाब उन्हें एक इंक्वाइरी कंड़क्ट की थी जिसमें कहा गया कि अताउल्ला सरमस्तिस टू मैं वही इंक्वाइरी रिपोर्ट का सर्टिफाइड कॉपी आपके सामने पेश कर गया है यह सर्टिफाइड कॉपी वख तरह सर्में बुलब्रगा कर आप पने इंत्यां इसंप इंडॉस्मेंट दिया है यहा पर इसकी पैचाने क te कंड़का स्टेट वक्फ ट्रिबिनल ने तीन प्लीकेशन को रिजथे किया है यहां पर इसकी पैचाने आगे कौन से कोटों के अंदर क्या क्या क्लेम रिजेक्ट हुए मैं बताता हूं वहां पर किसका इंफ्लूएंस है अब मुझे बताइए इस रिपोर्ट के अंदर कहा गया है further it is submitted to the state during my visit on the date of 6 3 2021 it is found that dargah is under the management of President Mutuali Janaab Seyyed Mujibuddin Sarmas and is found clean condition regularly the duties are visiting the state dargah during our visit we found other community peoples those are reciting of surrounding villages they explained that their feeling and says the person says that the present Mutuali is a very well gentleman under his Mutuali ship lot of development work has been done a reporter Yusuf sahab ke period mein Karnataka state board of walk-off ko CEO के direction पर वक्फ आफिसर ने क्या की थी बेजी थी जिसके inquiry के बाद इस inquiry में अताउल्ला सर्मस साहब भी दरगाशरीफ के प्रमाइसस के अंदर मौजूद थे इस inquiry में सेयद शाह मुझी बुद्दीन सर्मस साहब भी मौजूद थे यहां पर देखिए it is submitted that as पर देखिए अंदर मौजूद थे इनके प्रमाशरीफ के अंदर मौजूद थे इनके प्रमाशरीफ कहीं भी नहीं है यह उनका अब यहां पर इंट्रेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बताता हूं उसके बाद अताउला सर्मस साहब ने एक कंप्लेंड बिफोर दी कोट फाइल क्या प्राइवेट कंप्लेंड प्राइवेट कंप्लेंड फाइल करके वह क्या कहते हैं जो केस भी फाइनल हुआ सेद अताउला सर्मस्त तंदे सेद शाह साधत उल्ला सर्मस्त सज्जाद नशीन बिफोर दी कोट अपने आपको क्या प अता उल्ला सरमसाब खुद सज्जादा नशील हो गए यह केस में बी फाइनल रिपोट हुई बी फाइनल फाइल किया गया इस केस को हॉन्रेबल कोट ने शापूर कोट ने क्या कर दिया डिस्मिस कर दिया यहां किसका इंफ्लूएंस है यह बोल सकते हैं बोर्ड में इंफ्ल इस केस के अंदर हमने वकील तक नहीं रखा है तो इस केस के अंदर भी फाइनल फाइल हुआ और यह केस क्या हो गया रिजेक्ट हो गया उसके बाद वह एक चीज़ कंटिनुसली बोल रहे हैं सर्वें नमबर 191 बार 9 नजमुलुदा सर्मसाब ने पर्चेस किया इस इस दि प्रिजेंट आरो और आफ सर्वें नमबर 191 बार 9 दर्गा अजरत सूफी सर्मस्त 26 गुंटा इस इस दे लेटर इशूड बाई दी चीफ एक्जेक्टिव आफिसर वही चीफ एक्जेक्टिव आफिसर जिनका नाम वह बार बार ले रहे हैं यूसुफ साहब यूसुफ साह है यहूँ अब इसके बाद 2019 में अताउल्ला सर्मस्त Size की नजर में असादूल्ला सर्मस सज्ञाधा थे दो हजार एक्कीस में अताउल्ला सरमस्ताब खुद सजादा नशीन बोलकर कोट में साबित करने के लिए कोजिश किये दो हजार तेवीस में अताउल्ला सरमस्त के भाई बिफोर दी वक्स ट्रिबिनल अप्लिकेशन सग्य भाई पूरी ड्राफ्टिंग उनोच फिर के करें वकीलां को अताउल्ला सरमस्ता भीच लेको फिर एक केस में वह केस के अंदर ओएस अप्लिकेशन नमबर 19 ऑफ 2023 के अंदर इन्हों क्या करते हैं एक दावा फाइल करते हैं जिसमें सहीश्या जैनुला अबीदीन सरमस्त सहीश्या स यह अफिडिवेट के अंदर उनके भाई भी क्या करते हैं बोलते हैं दरगा की कोई प्रापर्टी बाखी नहीं रह गई तो फिर इंप्रूंचमेंट कहा हुआ सब उनों के अंदर बोले इंप्रूंचमेंट हुआ बोलको मैं दो दिन से दूनों इंप्रूंचमेंट क्या ह बहुत एक्सपर्ट की बात किया एक अधमी बोले हो इन इंप्रूच्मेंट नहीं इन्हें इनकृच्मेंट बोलना चाहरा है को बोले बहुति है और एक बात बोले ओनो बर्खुरदार बोले तो बेटे को बोलते हैं ऐले इल्म सुन लेना हस लेना बस अपनी जगह इसके करने जाना क्योंकि यह लोग बहस से पाक हैं इन से बहस नहीं की जा सकती सुनना हसना बस बर्खुरदार बोले तो बेटे को बोलते हैं इसके साथ साथ यह प्रसेस चलते टेम जब हमारा तीन साल का आडर था एक साल एक टाइम आफ परियेट पे हमारा आडर हाई कोट के अंदर स्टे हुआ जो सही अश्या सिराज उद्दीन सर्मस सहाब ने फाइल किया था करनाटका स्टेट बोर्ड आफ ओकाफ ने हमको बाजबता तोर पर यह आडर दिया था कि आज़े सज्जाद नशीन आप रिलीजियस क्या करना है एक्टिविटीज को करना है तो सहेशा सिराज उद्दीन सर्मस सिराज साहिब ने इसको कंटेंट फाइल किया कंटेंट नंबर सी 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 नंबर टू डबल जीरो वन फोर सेवन ऑस तो टोजन टवंटीट तू इसमें अर्णरेबल हाइकोट डबल बैंच ने अपने अब्जर्वेशन के अंदर हमारी सज्जाद नशीनी के राइट्स को कंसिडर किया है कंसिडर करके यह बोला है मुत्वल्ली शिप का आडर इस्टे रहने के बावजूद भी इन्हों सज्जाद नशीनी के जो राइट्स करें वह गलत नहीं है यह अनुरेबल हाइकोट है नशीनी डबल बेंच की में बात कर रहा हूं सिंगल बेंच की बात नहीं कर रहा है उसके बाद सदुल्ला सरमस्त के अलावा कोई भी सज्जाद नशीन नहीं बन सकता उसके बाद फिर उनके बेटे भी अपले हमारे आडर को चैलेंज करेंज ड़िया र्यजेक पूरे लाओ शुकिस नो आप्लिकेशन नंबरं सेवapolis्टी नाव फूरेट उनिक रेजरी सच्ट्थ है पूरे नो करते उसके बाद नो करते इसके बाद नो करते से अब हमारे को ये हमारा हे Billy आडर दो बार चैलेंज हूा और 나올 ट्रिबिनल के अंदर on Hernandez के अंदर सीज है और लिएकोट के अंदर वह पेंडिंग है मैं इहां पर के गुजारिश करता हूं गुलत्पर का यादगीर और अत्राफ फॉकनाफ के जिलों की अवाम से कि इस तरी दुछ नाम कराब करने की और चंचल चाले करने की जो कोशिश की जा रही इस पर ध्यान मत दीजिए लीगली फाइट पूरे फोरूम्स के उपर हम लड़े हैं और अलहमदुलिल्ला जीते हैं जीत कर अलहमदुलिल्ला तमाम दस्तावेजात यहां पर मौजूद हैं अगर किसी भी भाई को यह दस्त क्या कर सकते हैं ले सकते हैं रही बात इन लोगों के क्लेम की के यहां पर पेंडिंग है वहां पर पेंडिंग है इन्हों आवलाद से नहीं आते हमारे दादा मुत्वली थे हमारे बावा मुत्वली थे फरजरी डॉकुमेंट्स की भी एक बात ही फरजरी डॉकुमेंट्स ह हमारे नहीं है वो डॉकुमेंट इस पर कोई अब्जेक्शन नहीं है जब आपको अब्जेक्शन था तो आप जुडिशल पैनल आप कोट के अंदर उसको बोलना था आप कोट के अंदर इसको नहीं बोलके पब्लिक में आके मीडिया ट्राइल कर रहे हैं आप इसके बाद भी एक दस वीडियो बनाएंगे मेरे को इसके ओपर जाना नहीं है मैं तमाम अखाइख तमाम डिटेल्स अवाम के सामने इन दस्ताविजात की बुनियाद पर रख चुका हूँ और एक शिजरा बताए उन्हों शिजरा बताए क के रुखानी बाप होते हैं और फस्युद्दीन सरमस्त और यूसुफ उद्दीन सरमस्त जो मेरे दादा है वह सगे भाई हैं मेरे दादा यूसुफ उद्दीन सरमस्त है और मेरे वालिद की परवरिश्ट फस्युद्दीन सरमस्त साब खिबला ने की है जो एक दूसरे के स आजबता लिखा हुआ है आप अपने बिरादर मुहतरम सेयद यूसुफ उद्दीन सर्मस्त के फर्जंद अकबर को सर मस्तुकूर गोड़ लेकर तालीम और तर्बियत किया एजुकेशन के लिए उन्होंने क्या इनकी परवरिश करके को एजुकेशन दिला से सग्ये भाई का क्या और ऊस्ट वूच खानदार? कितना बोल के घुम्रा करेंगे? कितना बोल के लोगों को मिस्गेरट करेंगे? ये खानवादा, खानवादा है, सरकार सिदेना सूफी सरमस्त, धकन का सब में ख़दीम खानवादा है जिसके सजादे के बाज। बैठने को लोग क्या है मालूम, एहतराम समझते थे, फखर समझते थे, ये चिन्दी चोरों ने हालत इतनी गंदी करके रखी थी, कि इस मसनक पे बैटे वे सज्जादा नशीन को, कोई अपने बाजो बिठाना गवारा नहीं कर रहा था, ये हालत हो गई थी, आज वो विखार, वो रु तबा फिर से बहाल हो रहा है, उसकी वजए से कई लोगों को इसमें प्राब्लम से, और जिस शक्स का मैं जिकर किया, उस शक्स का जिसका हाथ है, जिसका पंजा है बोलकर बोला, उनके कई बिराधरी की प्रापरटी, दरगाह अजरा सूफी सर्मस्त के नाम की प्रापरटी उनकी बिराधरी के नाम पर है, उनके फैमली मेंबर्स के नाम पर है, बोलना हम अब यह सब चीज़ें खुलके, जितनी भी मस्ज़ितों पर खब्जा है भीएंगे, चेर्मेन डिस्टिक वक्वर डवजरी कमेटी बोल रहा हूं, जिस जिस ने भी जिन जिन मस्ज़ितों प खब्जा किया है, बराए रास्त मेरे पास आईए, डंके की चोट पे खड़े रहकर वो खब्जा छुडाने का काम करूँगा, और ये जो धंकारे मारते हैं, खतल करते हैं, कितने खतल करें, इंक्वाइरी इंशालला होंगी, कितने खतल किया है, परसनली जाकर हम मिनिस्ट तल्जमात के, चाहे वो जामिय अश्रफ मुबारकपूर के हो, क्या वो बरेली शरीफ के हो, गुलबर का जब भी आएंगे, उनसे मैं खुछ सवाल करूंगा, क्या ऐसे शराबी, ऐसे जुवारी का साथ देने वालों पर शरीयत का क्या हुकम है, हम भी आकर प्रोग्राम मे बराहे रास्त पूछ सकते हैं, इसके बाद इस टॉपिक पर मेरी कोई दूसरी प्रेस कांफरेंस इंशालला नहीं होगी, असलाम अलेकुम रहमतुल्ही बरकातों